नमस्कार। देखिए, जिस समय 2019 का loksabha चुनाव हो रहा था, उस समय शुरुआत थी, उस समय बड़े जोर शोर से मीडिया के एक सेक्शन ने ये आवाज़ उठानी शुरू कर दी थी कि साहब नितिन गडकरी पीएम फेस हो सकते हैं। नितिन गडकरी को नरेंद्र मोदी के इन इनसाइड BJP के इनसाइड में एक राइवल दिखाने की कोशिश की जाने लगी थी। इकोनॉमिक्स टाइम्स में बड़ा आर्टिकल छपा था एक, जिसमें सारे मंत्रियों को रेटिंग दी गई थी और उस रेटिंग में ये कहा गया था कि साहब अगर इनको मौका दिया जाए तो ये नरेंद्र मोदी से बेहतर साबित हो सकते हैं। नितिन गडकरी, उनकी रेटिंग में वो नंबर वन आए थे। और मैं समय समय पर यह कहता रहा हूं कि नरेंद्र मोदी के सामने विद इन BJP कई नेताओं को प्रोजेक्ट करने की, आगे बढ़ाने की जो एक चाल है, साजिश है, मैं तो ये कहूंगा, वो लेफ्ट लिबरल मीडिया समय समय पर करता रहा है। लेकिन नरेंद्र मोदी की खास बात क्या है, मैंने कई बार वीडियो बनाया है इस मुद्दे पर, वो इन चीजों से बहुत आगे निकल चुके हैं। नितिन गडकरी के बारे में ये दिखाने की कोशिश की जाती है कि वो बात नहीं करते, उनसे सीधे मुंह बात नहीं करते हैं। और इसके बावजूद भी मैंने भी पिछले दिनों एक वीडियो बनाया कि किस तरीके से जब दो election कमिश्नरों की नियुक्ति का मामला सामने आया तो उसमें नितिन गडकरी के डिपार्टमेंट के एक सीनियर आईएएस ऑफिसर रिटायर्ड जो हो चुके हैं संधू साहब, उनको चुनाव कमिश्नर बनवाया गया। लोगों का कहना है कि इसमें नितिन गडकरी का भी योगदान था। लेकिन आप सोच रहे होंगे कि मैं बात कर रहा हूं Bansuri Swaraj और Meenakshi Lekhi के बारे में और जिक्र करने लगा नितिन गडकरी का। जिक्र आना लाजमी है। Bansuri Swaraj की माताजी सुषमा स्वराज को कौन नहीं जानता, बहुत वोकल नेता थी, अटल आडवाणी की जो जनरेशन थी उस जनरेशन की नेता थी। हालांकि लोकदल से वो हरियाणा की राजनीति से वो BJP में आई थी, लेकिन हमने तो जब से देखा उनको BJP में ही देखा। कभी वो सोनिया गांधी के सामने लड़ने के लिए चुनाव चली जाती थी। दिल्ली की मुख्यमंत्री भी एक बार BJP ने बनाया, जब एक बार BJP की यहाँ सरकार बनी तो एक बार सुषमा स्वराज को मंत्री बनाया गया। और सुषमा स्वराज एक एग्रेसिव वक्ता के रूप में पार्लियामेंट में हमेशा उभर कर सामने आया करती थी। और लोगों का यह कहना है कि जिस समय नरेंद्र मोदी का नाम प्रधानमंत्री के रूप में फाइनल किया जा रहा था पार्टी में, उस समय सुषमा स्वराज उन लोगों में से थी जिन्होंने इस बात से असहमति जताई थी। लेकिन खैर वो तो इतिहास की बात हो चुकी, अब सुषमा भी, सुषमा जी भी इस समय दुनिया में नहीं है। तो इसमें हुआ क्या है, अब हुआ यह है कि सुषमा स्वराज तो विदेश मंत्री बना दी गई, प्रधानमंत्री बन गए नरेंद्र मोदी, और कभी भी ऐसा सुनने में नहीं आया कि उनकी किसी बात को लेकर मतभेद हुआ हो या सुषमा स्वराज ने उनकी बात काटी हो। हमेशा सहयोग रहा दोनों के बीच में जब तक भी वो जीवित रही। कई बार ऐसा हुआ कि सुषमा स्वराज अस्वस्थ थी और कुछ विदेश मंत्री के तौर पे उन्हें कुछ कार्यक्रमों में विदेशों में भाग लेना था, कुछ इंपॉर्टेंट मीटिंग्स में, तो नरेंद्र मोदी खुद गए। मुझे याद है कि सुषमा स्वराज जब अस्वस्थ थी तो उन्होंने दो दिन के अंदर पांच देशों का दौरा किया था नरेंद्र मोदी ने, क्योंकि उस समय सुषमा स्वराज विदेश मंत्री के तौर पर अपना कार्यभार नहीं निभा पा रही थी। फिर उसके बाद तो खैर उनका निधन हुआ और अब विदेश मंत्री एस जयशंकर हैं। एस जयशंकर का भी इस कहानी से कनेक्शन है। और एस जयशंकर की जो असिस्टेंट हैं, यानी कि जिसे असिस्टेंट नहीं कहना चाहिए, जिसे कहते हैं कि राज्य मंत्री हैं विदेश मंत्रालय में, Meenakshi Lekhi. और Meenakshi Lekhi नई दिल्ली से दो बार की सांसद 2014 और 2019 की, और उनका टिकट काट कर दे दिया गया है Bansuri Swaraj को। जी हाँ, Bansuri Swaraj जो सुषमा स्वराज की बेटी हैं, उनका टिकट काट कर दिया गया है Meenakshi Lekhi को। Bansuri Swaraj ने मुलाकात की है अभी जाकर टिकट मिलने के बाद, और Meenakshi Lekhi से सहयोग मांगा है क्योंकि उन्हीं के loksabha क्षेत्र से बांसुरी को टिकट मिला है। और इस समय जब मीडिया वालों ने Meenakshi Lekhi से ये पूछना चाहा कि साहब आपका टिकट कट गया और आपका क्या कहना है, उन्होंने कहा देखिए ये बात अहम नहीं है किसका टिकट कटा और किसका टिकट हुआ, हमारा टारगेट ये है कि किसी भी तरीके से 400 पार पहुंचाना है और प्रधानमंत्री बनाना है एक बार फिर नरेंद्र मोदी को। तो खैर ये तो BJP के नेता हैं, उनसे आप इस तरह के मौकों पर नाराजगी वाले बयानों की तो उम्मीद बिल्कुल मत कीजिए, क्योंकि डिसिप्लिन तो BJP वालों को सिखाया जाता है, इनके खून में होता है। और फिर Meenakshi Lekhi के बारे में आपको मैं थोड़ा सा बता दूं कि Meenakshi Lekhi जो हैं वो प्रसिद्ध वकील पीएन लेखी के परिवार से आती हैं, और ये वो परिवार है जिन्होंने सदैव आरएसएस जनसंघ इनकी ओर से अदालतों में केस लड़े और इन सब इन इनके परिवार को हमेशा पार्टी में बड़ा सम्मान मिला। Meenakshi Lekhi भी सुप्रीम कोर्ट की लॉयर हैं, एक अच्छी वकील हैं, और यही वजह है कि उन्होंने बड़ी तेजी से राइज किया था। 2014 में जब Meenakshi Lekhi को टिकट मिला था नई दिल्ली सीट से, तो उस समय आ, मेरे ख्याल में नरेंद्र इन्होंने जो है अरविंद केजरीवाल को हराया था, या शीला दीक्षित, नहीं शीला दीक्षित तो खैर उस समय नहीं थी मुख्यमंत्री वो तो जी अरविंद केजरीवाल शायद loksabha चुनाव लड़े थे उसमें, जहां तक मेरे याद आ रहा है इनके सामने। और इन्होंने या तो अरविंद केजरीवाल को हराया था या फिर अजय माकन को, आई मुझे अभी करेक्ट याद नहीं आ रहा है। लेकिन अरुण जेटली जो अब इस दुनिया में नहीं है और नरेंद्र मोदी जिनको बहुत मानते थे, उन्होंने भी Meenakshi Lekhi के नाम का समर्थन किया था और फिर इन्हें नई दिल्ली से टिकट मिला था। बढ़िया बहुमत से जीती थी। 2019 का जब चुनाव आया तो Meenakshi Lekhi का टिकट कटने की चर्चाएँ पहले भी चली थी, लेकिन इसके बावजूद भी उनका टिकट हुआ। फिर उन्हें विदेश और संस्कृति राज्य मंत्री बनाया गया। 5 साल से वो पिछले 4-5 साल से मंत्री हैं। और मेरे ख्याल 2021 वाला जो रिशफल हुआ था जिसमें अश्विनी वैष्णव वगैरह आए थे, उसमें इनको मंत्री बना दिया गया था। लेकिन फिर अचानक क्या हुआ कि अचानक ही इनका, अ, एक तरीके से टिकट काटने की चर्चाएँ चलने लगी। आपको याद होगा कि लगभग एक साल पहले ही, 8-9 महीने तो हो ही गए हैं, मैंने भी एक वीडियो बनाया था और जिसमें दिल्ली के पत्रकार निहाल सिंह हमारे साथ जुड़े थे। उन्होंने ये बताया था कि Meenakshi Lekhi का टिकट कटने जा रहा है और Bansuri Swaraj यहां से टिकट लेंगे। क्यों? बिल्कुल दिल्ली का जो मीडिया है वो उनके सामने सब कुछ एकदम स्पष्ट था। Meenakshi Lekhi के खिलाफ पार्टी में बहुत कुछ चल रहा था। सबसे बड़ी शिकायत पार्टी के कार्यकर्ताओं की थी कि साहब हम मिलने जाते हैं, इनसे मुलाकात ही नहीं होती, घंटों घंटों इंतजार कराना पड़ता है, बड़े नाज नखरे हैं। पार्टी की जो मीटिंग्स हो रही थी, क्षेत्र की कार्यकर्ताओं की मीटिंग होती थी, उनको ये अवॉइड करती थी, उनमें नहीं जाती थी। हाई कर, high class pro, high profile meetings में जाती थी, खासतौर से जो, अ, लुटियंस के इलाके की जो हाई प्रोफाइल पार्टीज होती हैं उनमें तो Meenakshi Lekhi जाती थी, लेकिन कार्यकर्ताओं की बात नहीं सुनती थी। इसके अलावा एक नमो ऐप है, जो प्रधानमंत्री की ऐप है, नमो ऐप, उस पर भी बहुत सारे लोगों ने Meenakshi Lekhi के खिलाफ शिकायतें की थी कि साहब ये पार्टी को अवॉइड करती हैं, कार्यकर्ताओं को अवॉइड करती हैं और ये लोगों से मिलती जुलती नहीं है और क्षेत्र में भी इनका संपर्क बढ़िया नहीं है। एमसीडी के जब चुनाव हुए पिछले साल, आपको याद होगा, जिसमें आम आदमी पार्टी की मेयर बनी, उसमें BJP के बहुत सारे पार्षद नई दिल्ली इलाके से आ रहे और सबसे बुरा प्रदर्शन Meenakshi Lekhi के इलाके से था। लोगों का कहना था कि इवन Meenakshi Lekhi ने कुछ पार्षद पद के जो प्रत्याशी थे BJP के, उनके खिलाफ काम किया, उन्हें सहयोग करने के बजाय, उन्हें आगे बढ़ाने के बजाय निगेटिव उन्होंने काम किया। या तो वो किसी और को टिकट दिलवाना चाहती थी और उनका टिकट नहीं हुआ, लेकिन इसके बावजूद भी Meenakshi Lekhi अपने क्षेत्र से पार्षदों को नहीं जितवा पाई और इसको सीधे-सीधे नरेंद्र मोदी तक ये बात पहुंचाई गई। ये एक बहुत, अ, खास बात मैं आपको बता रहा हूं। खैर, अब होता क्या है कि लगभग एक साल से पिछले मैं देख रहा हूं कि Bansuri Swaraj की एंट्री BJP में होती है।
उनको लीगल सेल में जोड़ा जोड़ा जाता है BJP के दिल्ली में, और उसी समय से खबरें चलने लगी थी कि Bansuri Swaraj को नई दिल्ली से टिकट दिया जा रहा है। ऐसे थोड़ा ही होता है। Bansuri Swaraj ने कोई ग्राउंड लेवल पर कोई वर्क नहीं किया। कहने के लिए तो Meenakshi Lekhi उनसे सीनियर है और Meenakshi Lekhi उनसे पुरानी नेता हैं, लेकिन Bansuri Swaraj को प्रोजेक्ट किया गया, उन्हें तैयार किया गया Meenakshi Lekhi का विकल्प बनने के लिए और नई दिल्ली से प्रत्याशी बनने के लिए। नई दिल्ली की जो सीट है बहुत महत्वपूर्ण सीट है दोस्तों। दिल्ली में यह माना जाता है कि यहाँ पर ज़्यादातर सरकारी अधिकारी, बंगले, कोठियाँ हैं, बड़े लोग रहते हैं। मतदान यहाँ पर जब बहुत कम रहता है, दिल्ली में सबसे मतदान का जो प्रतिशत है वो नई दिल्ली क्षेत्र में ही रहता है। कनॉट प्लेस इसमें आता है, सारे मंत्रालयों के दफ्तर इसमें आते हैं, सीजीओ कॉम्प्लेक्स, कर्मचारियों के जो आवास हैं, और इसके अलावा इंडिया गेट के आसपास का इलाका इसमें आता है, करोल बाग वगैरह, यहाँ तक इसका जो है इलाका फैला हुआ है, झंडे वालान वगैरह तक। तो इस इलाके से ये तय किया गया कि साहब Bansuri Swaraj को टिकट देंगे। अब नरेंद्र मोदी जी के कहे बिना तो नहीं हो सकता। पार्टी के सूत्रों का यह कहना है कि सुषमा स्वराज जी के निधन के बाद जब कई कार्यक्रम सुषमा स्वराज की याद में हुए, उसमें बांसुरी को बोलते हुए नरेंद्र मोदी ने सुना तो बड़े प्रभावित हुए और उन्होंने बताया जाता है कि पार्टी को कहा कि इन्हें हम नई दिल्ली से अगला प्रत्याशी बनाएंगे। सीधे ये नरेंद्र मोदी की चॉइस है। और नरेंद्र मोदी आप जानते भी हैं कि जो कठिन सीट होती है, loksabha की जो सीटें होती हैं, वहां पर जब उन्हें लगता है कि यहाँ पेंच फंस सकता है तो अक्सर उनका प्रयास ये रहता है पार्टी के भीतर कि वहां पर किसी महिला या सेलिब्रिटी प्रत्याशी को मैदान में उतारा जाए। अब देखिए, uttar pradesh में बड़े जोर शोर से ये चर्चाएं थी कि हेमा मालिनी को तीसरी बार टिकट नहीं मिलेगा, लेकिन पहली ही लिस्ट में हेमा मालिनी का नाम था, क्योंकि हेमा मालिनी के नाम पर लोग वोट देते हैं। अब विनेबिलिटी देखी जा रही है कि कौन प्रत्याशी सीट जीत सकता है। Meenakshi Lekhi को अगर टिकट होता तो शायद वो ना जीत पाती। Meenakshi Lekhi इस समय राजस्थान के दौरे पर हैं, चुनावी दौरे पर, उन्हें वहां पर एक जिम्मेदारी दी गई है। अभी वो झालावाड़ में थी, जहां पर दुष्यंत, इनके जो बेटे हैं, ये देखिए पीछे खड़े हुए हैं इस चित्र में, वसुंधरा राजे के बेटे, उनके क्षेत्र में थी, कार्यकर्ताओं से मिली, मीटिंग्स में भाग लिया और अपनी जो विदेश मंत्री के तौर पर जिम्मेदारियां हैं वो भी साथ-साथ निभा रही हैं। और उन्होंने कहीं पर भी ये जाहिर नहीं होने दिया है कि साहब उनका टिकट कट गया है तो वो अब घर पर बैठ गई हैं। पूरी तरह से एक्टिव अभी भी बनी रही हैं। लेकिन टिकट Bansuri Swaraj का एक डिजाइंड टिकट है। पहले से ही ये तय कर लिया गया था कि Bansuri Swaraj को टिकट दिया जाना है और इसीलिए नरेंद्र मोदी ने उनको बढ़ाया और आगे उन्हें लेकर गए। एक और इंटरनल खबर है, यह भी कहा जाता है कि Meenakshi Lekhi और एस जयशंकर के बीच तालमेल नहीं था।
विदेश मंत्री के तौर पर एस जयशंकर में और इनके बीच में गैप था और Meenakshi Lekhi उनको उस तरीके से कोऑपरेट नहीं कर पा रही थी जिस तरीके से उम्मीद की जा रही थी। कार्यकर्ता इनके कार्यक्रम में घंटों तक इंतजार करते रहते थे। कुछ लोगों का कहना था कि सफलता इनके सर पर चढ़ गई है और धीरे-धीरे इनके सितारे गर्दिश में हुए, छवि अचानक ही धूमिल हो गई और फिर अब Meenakshi Lekhi पूरी तरीके से आउट ऑफ द पिक्चर हो गई है। तो ऐसी स्थिति में भारतीय जनता पार्टी Bansuri Swaraj को आगे बढ़ा रही है और Bansuri Swaraj को इनके विकल्प के रूप में लगभग एक सवा साल के भीतर ही तैयार कर दिया गया है। Bansuri Swaraj को भी अपनी काबिलियत दिखानी बाकी है, इसमें कोई शक नहीं है कि युवा हैं, अपनी मां की तरह प्रखर वक्ता हैं, सुप्रीम कोर्ट की लॉयर हैं। उनके पिता के बारे में आप जानते ही हैं, स्वराज के बारे में, वो भी अपने आप में बड़े ज्ञानी व्यक्ति हैं। तो इन, इस परिवार को अपने साथ लेकर चलना चाहते हैं नरेंद्र मोदी, ये उन्होंने दिखाने की कोशिश की है। साथ ही साथ वो इस तरीके से भी नहीं दिखाना चाहते कि अगर किसी ने उनका कोई खिलाफत की थी कभी तो उसकी दुश्मनी को दिल से लगाकर बैठ जाए। नरेंद्र मोदी लेट गो करने वाले लोगों में से हैं। अरुण जेटली उनके मित्र हैं, मित्र थे मतलब, और कट्टर समर्थक थे जेटली नरेंद्र मोदी के। लेकिन देखिए उनके बेटे को टिकट नहीं मिला। रोहन जेटली उनके बेटे जो दिल्ली क्रिकेट एसोसिएशन से भी, अ, हैं, उसमें देखिए कि आप, अ, रोहन जेटली की चर्चा ये थी कि उन्हें भी नहीं दिल्ली से टिकट दिया जा सकता है, लेकिन उन्हें टिकट नहीं दिया। उनके खिलाफ एक वीडियो वगैरह आ गया था, छवि उनकी विवादित हो गई थी। कुछ लोगों का यह मानना है कि Meenakshi Lekhi को रिजर्व में रखा गया है और Meenakshi Lekhi को यह संदेश दिया गया है कि आने वाले चुनाव में आपको दिल्ली की मुख्यमंत्री के रूप में प्रोजेक्ट किया जाएगा। इसमें कितनी सच्चाई है मुझे नहीं पता, लेकिन एक वर्ग ऐसा जरूर है जो ये मान रहा है कि Meenakshi Lekhi को साइडलाइन नहीं किया जा सकता। पार्लियामेंट में बढ़िया बोलती हैं, पढ़ी लिखी हैं और ऐसे लोगों को नरेंद्र मोदी पसंद करते हैं। अभी फिलहाल हो सकता है कि उन्हें कह दिया गया हो कि इस बार आपको चुनाव नहीं लड़ना है, लेकिन एक साल के भीतर भीतर दिल्ली में विधानसभा का चुनाव होना है। 2025 की शुरुआत में हो जाएगा, एक साल बाद चुनाव हो चुका होगा। तो हो सकता है कि Meenakshi Lekhi की किस्मत का सितारा उस समय चमके, लेकिन फिलहाल Bansuri Swaraj पर सबकी नजर है। देखते हैं Bansuri Swaraj सबकी उम्मीदों पर खरी उतर पाती हैं या नहीं। आप इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। अभी तक हमारा चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ तुरंत कर लीजिएगा। और Sunday Special का ये एपिसोड आपको कैसा लगा अपना फीडबैक मुझे अवश्य दीजिएगा। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए Bell Icon को प्रेस करें।